जी तो आज का हमारा पहला टॉपिक है ISO. ISO का मतलब है International Organization for Standardization. इसमें लेटर एस जो है ISO का वो लिखा पहले जाता है लेकिन बोला बाद में जाता है। सिमिलरली लेटर ओ जो है वो लिखा बाद में है लेकिन बोला पहले जाता है। ठीक है, तो ISO is an acronym for International Organization for Standardization. अब ये इटसेल्फ एक इदारा है जो कि दुनिया में बाकी जितने इदारे या कंपनीज हैं उनके लिए स्टैंडर्ड्स यानी बेस्ट प्रैक्टिसेस, अच्छे तौर तरीके जो है वो बनाती है और उनको शाया भी करती है। ठीक है, और इनके बनाए हुए स्टैंडर्ड्स या बेस्ट प्रैक्टिसेस जो है वो दुनिया भर में तमाम एक्सपर्ट्स भी उनको मानते हैं। ठीक है, और ये आप जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं इनको इन सिंपल वर्ड्स अगर मैं और बताऊं तो ये होगा कि ये आपको एक काम करने का एक अच्छा, आसान और बेहतर तरीका बताते हैं। ठीक है, और वो तौर तरीका जो इनका बताया हुआ होता है वो अगर आप फॉलो करेंगे तो आप अच्छी प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर पाएंगे या अच्छी सर्विसेज दे पाएंगे। ठीक हो गया। अच्छा, इसके अलावा ये इदारा कंपनीज़ को सर्टिफिकेट्स भी इशू करता है और कंपनीज़ को सर्टिफिकेट्स तभी इशू करता है जब ये कंफर्म कर लेता है कि वो कंपनी जिसने अप्लाई किया इसकी सर्टिफिकेट के लिए वो इन्हीं के बनाई हुई बेस्ट प्रैक्टिस या स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर रही है। ठीक है, तो अगर कंफर्म हो जाता है तो सर्टिफिकेट इशू कर लिया जाता है, अगर तो कंफर्म नहीं होता तो फिर सर्टिफिकेट इशू नहीं किया जाता। और कंफर्मेशन के लिए इनका इंस्पेक्टर जो है वो ऑन साइट उस कंपनी जाकर तो वो इंस्पेक्ट करता है। ठीक हो गया। तो हर कंपनी की ख्वाहिश होती है कि वो ये सर्टिफिकेट हासिल कर ले, क्योंकि इसको हासिल करने के बाद उनकी मार्केट के अंदर वैल्यू यानी वर्थ बढ़ जाती है। कस्टमर्स भी जानते हैं कि अगर कोई कंपनी ISO के डिफरेंट स्टैंडर्ड्स पर सर्टिफाइड है तो इसका मतलब ये है कि वो बेस्ट प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हुए कोई प्रोडक्ट या सर्विसेज प्रोड्यूस कर रही है। ठीक हो गया। आई होप आपको आज का ये टॉपिक बेहतर तरीके से समझ आया होगा। Similar sort of short videos को बेहतर तरीके से समझने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.